Hello everyone and welcome to JK Alerts. I hope you are doing well. So हम जो टॉपिक कर रहे हैं वो है टनल्स, और टनल्स में हमने जे एंड के के टनल्स डिस्कस करना स्टार्ट किया था और मैक्सिमम टनल्स मैं डिस्कस कर भी चुका हूँ। अब जो बचे हैं uh, उनको आज मैं इस वीडियो में डिस्कस करूंगा और इस टॉपिक को क्लोज करूंगा। और अगर आप चाहोगे कि uh, मैं बाकी इंडिया के जो इंपॉर्टेंट टनल्स हैं वो भी डिस्कस करूं तो आप कमेंट सेक्शन में लिख सकते हैं, मैं ज़रूर डिस्कस कर लूँगा। क्लियर? सो आज हम जो दो टनल के बारे में डिस्कस करने वाले हैं वो है Zojila tunnel और Sangaldan railway tunnel. क्लियर? तो स्टार्ट करते हैं Zojila tunnel से। देखो, जैसे इसका नाम है Zojila tunnel, clear, Zojila tunnel, तो आपको पता होगा एक पास है जिसका नाम है जोजिला पास। क्लियर? तो जोजिला पास के अंडर ये टनल कंस्ट्रक्ट किया गया है, बिल्कुल वैसे ही जैसे रोहतांग पास के अंडर रोहतांग टनल कंस्ट्रक्ट किया गया है। क्लियर? वैसे ही जोजिला पास के अंडर जो है वो Zojila tunnel कंस्ट्रक्ट किया गया। अब क्वेश्चन ये दिमाग में आता है कि ये किसको कनेक्ट करता है। क्लियर? किसको कनेक्ट करता है? तो मैं आपको बता दूं, Zojila tunnel जो है ये सोनमर्ग को द्रास टाउन के साथ कनेक्ट करता है। सोनमर्ग को द्रास टाउन के साथ कनेक्ट करता है। आपको पता है कि सोनमर्ग कश्मीर में है और ये जो द्रास टाउन है ये लद्दाख में है। अब आपको पता है कि लद्दाख की दो डिस्ट्रिक्ट हैं, that is Kargil district and Leh district. तो द्रास टाउन जो है वो कारगिल डिस्ट्रिक्ट में आता है। तो ऐसा भी क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि सोनमर्ग को द्रास टाउन के साथ कौन सा टनल कंस्ट्रक्ट करता है। क्लियर? या ऐसा पूछा जा सकता है कि कश्मीर को लद्दाख के साथ कौन सा टनल कंस्ट्रक्ट करता है। क्लियर? क्योंकि इस तरह से भी पूछा जा सकता है। आपकी जो थिंकिंग होनी चाहिए वो ब्रॉड होनी चाहिए। क्लियर? सो देखो, सोनमर्ग कश्मीर में है, क्लियर, जम्मू एंड कश्मीर में है, और जो कारगिल डिस्ट्रिक्ट है वो लद्दाख में है। तो जे एंड के को किस किस कौन कनेक्ट कर रहा है? Zojila tunnel कर रहा है। ऐसा भी पूछा जा सकता है कि जोजिला पास किसको कनेक्ट करता है। अगेन इसका आंसर सेम ही होगा, कश्मीर को लद्दाख के साथ कनेक्ट करता है। क्लियर? तो ये बहुत इंपॉर्टेंट है, ये आपको बात याद रखनी है कि Zojila tunnel किसको कनेक्ट करता है। क्लियर? किसको कनेक्ट करता है। अब बात करते हैं इसकी लेंथ की। इसकी लेंथ जो है वो 14.2 किलोमीटर है, 14.2 किलोमीटर है और ये एक रोड टनल है, ये एक रोड टनल है। और सबसे इंपॉर्टेंट बात, ये अभी बना नहीं है, ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये अभी बन के तैयार नहीं हुआ है। जैसे कल वाली वीडियो में मैंने आपको दो टनल के बारे में बताया था, that is एक जेड मोड टनल के बारे में आपको बताया था, और जेड मोड टनल के uh, साथ ही मैंने आपको Zojila tunnel के बारे में भी थोड़ा बहुत बताया था कि ये दो टनल हैं जो कश्मीर को लद्दाख के साथ कनेक्ट करते हैं। तो अगर आपको कश्मीर से लद्दाख में जाना है तो आपको दो टनल को क्रॉस करके जाना पड़ेगा, और वो दो टनल्स हैं जेड मोड टनल और Zojila tunnel. Clear? Z mode tunnel and Zojila tunnel. Clear? तो ये याद रखना है। और ये अंडर कंस्ट्रक्शन है, ये अभी तक तैयार नहीं हुआ। और इसकी लेंथ आप देख सकते हो 14.2 किलोमीटर है। क्लियर? 14.2 किलोमीटर है। क्लियर? और जैसे कि मैंने आपको बताया जोजिला पास जो है ये कहाँ पे है, ये सोनमर्ग से 15 किलोमीटर की दूरी पे है। और ये पास बेसिकली सोनमर्ग और कारगिल के बीच में बेसिकली कनेक्ट करेगा उनको, किसी को कनेक्ट करेगा। अब पीएम नरेंद्र मोदी ने मई 2018 मई 2018 में इसकी जो फाउंडेशन है वो रखी थी, मतलब इसको बनाना स्टार्ट किया था। तो अभी रिसेंटली बात है, 6800 करोड़ इसमें इंटायर प्रोजेक्ट में खर्चा आएगा। क्लियर। और ये एशिया का सबसे लंबा बाय डायरेक्शनल टनल होगा। एशिया का सबसे लंबा बाय डायरेक्शनल, यहाँ पे वर्ड को देख सकते हो आप, ये बहुत इंपॉर्टेंट वर्ड है, ये बाय डायरेक्शनल होगा। क्लियर, ये बाय डायरेक्शनल टनल है, ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है। तो ये कुछ बातें हैं Zojila tunnel के बारे में जो आपको याद रखनी है। अब बात करते हैं Sangaldan railway tunnel के बारे में, और ये सामने पता चल रहा है कि ये रेलवे टनल है और ये एक रोड टनल है और ये अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है। ये बहुत इंपॉर्टेंट बात है, ये भी आपको याद रखना है कि कौन सा टाउन जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन है और कौन सा टाउन जो है वो अंडर कंस्ट्रक्शन नहीं है। अब बात करते हैं Sangaldan railway tunnel की। तो सबसे पहली बात, ये एक रेलवे टनल है। इसकी लेंथ की अगर मैं बात करूं तो 7.1 किलोमीटर इसकी लेंथ है। आपको पता है कि जो जम्मू और बारामूला लाइन के बीच में जो रेलवे लाइन है, क्लियर, उसके बीच में दो, दो जगहें आती है, that is Katra and Banihal, ठीक है। तो उसके बीच में ये Sangaldan railway tunnel है। आपको याद रखना है कि किसके बीच में है, कटरा एंड बनिहाल, कटरा एंड बनिहाल के बीच में Sangaldan railway tunnel है। बहुत इंपॉर्टेंट बात है। बेसिकली एक संगालदान, जैसे इसका नाम है ना संगालदान, ये एक टाउन है वहाँ पे, क्लियर। मिडिल हिमालय के बीच में एक टाउन आता है संगालदान, जो कि रामबन डिस्ट्रिक्ट के आसपास आता है, क्लियर, वहीं पे है ये। और इसकी जो कंप्लीशन हुई थी, मतलब ये कंप्लीट जब हुआ था तो 2010 में हुआ था ये कंप्लीट, क्लियर। तो ये बहुत काफ़ी पुराना हो गया है, इसका मतलब है ना 10-11 साल हो गए हैं इसको। तो बस इतना आपको याद रखना कि Sangaldan railway tunnel जो है वो कटरा और बनिहाल के बीच में आता है, क्लियर। सो इस वीडियो में Zojila tunnel और जो कि जम्मू एंड कश्मीर को एक तरह से आप कह सकते हो कि लद्दाख के साथ कनेक्ट करता है, और Sangaldan railway tunnel, क्लियर, जो कि कटरा और बनिहाल के बीच में आता है, क्लियर। सो आपको यही याद रखना है, बहुत इंपॉर्टेंट बात है। और जैसे कि मैं आपको कहता रहता हूँ कि आपको जो इनकी लेंथ है वो याद रखनी है, क्लियर। अगर इन जैसे ये भी 2018 में मतलब इसकी फाउंडेशन स्टोन रखी गई है, क्लियर, तो आप याद रख सकते हो कि कौन से ईयर में इसकी फाउंडेशन स्टोन रखी गई है, क्लियर। तो ये कुछ बातें जो आपको याद रखनी है, क्लियर। सो इस वीडियो में इतना ही रखते हैं, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then.